नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच न्यू नोटिफिकेशन के बारे में। इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, ध्यान से देखें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में हम पांच न्यू नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे और इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं HALL TICKET के बारे में। HALL TICKET जैसा कि आप जानते हैं कि रिलीज़ किया जा चुका है, लेकिन अगर ऐसा कोई भी स्टूडेंट है जो फाइनल ईयर स्टूडेंट है और HALL TICKET September exam के लिए एलिजिबल है लेकिन उसका HALL TICKET नहीं आया, तो उस परिस्थिति में आपको करना होगा कि आप अपने रीजनल सेंटर को मेल करें और IGNOU आईग्राम को मेल करें। अगर आप इनको मेल करते हैं तो आपका HALL TICKET कुछ घंटों में रिलीज़ कर दिया जाएगा। जैसा कि कल कुछ स्टूडेंट्स ने मुझसे इंस्टाग्राम पर कहा भी, पूछा भी कि उनका HALL TICKET नहीं आया जबकि वो फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं और इस सितंबर में एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल थे। तो रीजनल सेंटर पे मेल करने के बाद उनको कुछ घंटे बाद उनका HALL TICKET release कर दिया गया और जब उन्होंने इसमें अपना इनरोलमेंट नंबर और प्रोग्राम डाला तो वो HALL TICKET अपना निकाल पाए, डाउनलोड कर पाए। तो इसलिए अगर ऐसा कोई भी स्टूडेंट है जो कि HALL TICKET के लिए एलिजिबल है, सितंबर एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल है, वो अपने रीजनल सेंटर पे और अपने आई IGNOU आईग्राम पे कंप्लेंट जरूर करे कि उसका HALL TICKET अभी तक रिलीज़ नहीं किया गया है। सिर्फ कुछ ही दिन बाकी हैं अब 17 September के लिए, 17 September से एग्ज़ाम शुरू है। तो अब नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये आई कार्ड का लिंक है। इससे पहले आई कार्ड का लिंक नहीं आ रहा था। जैसा कि आप जानते हैं कि अगर आपको एग्ज़ाम सेंटर में एंट्री चाहिए तो IGNOU आई कार्ड को दिखाना कंपलसरी होता है। अगर आपके पास HALL TICKET नहीं भी है तब भी आपको एंट्री मिल जाएगी अगर आपके पास IGNOU का आई कार्ड है और एग्ज़ाम सेंटर में आपका नाम लिखा हुआ है कि आप उस दिन एग्ज़ाम दे सकते हैं, तो आपको एग्ज़ाम देने दिया जाएगा। लेकिन एंट्री आपको एग्ज़ाम सेंटर के अंदर अपने आई कार्ड के कारण ही मिलती है। तो आई कार्ड आप यहाँ पर से अपना डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। वहाँ पर आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालिए। अगर आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड भूल चुके हैं तो अपना जो ईमेल आईडी है उसमें जाएं, वो ईमेल आईडी जिससे आपने अपना एडमिशन करवाया था, रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, और वहाँ पर अगर आप सर्च करेंगे IGNOU डालकर तो आपको मिल जाएगा। एक ईमेल IGNOU की तरफ से आया होगा जिसमें आपका यूज़र नेम और पासवर्ड बताया गया होगा। तो फिर आप अपना IGNOU I card online download कर सकते हैं और ऑनलाइन डाउनलोड किया गया IGNOU आई कार्ड के लिए किसी तरीके से स्टैंप लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती। तो इसलिए IGNOU आई कार्ड ज़रूर डाउनलोड करें अगर अभी तक आपके पास IGNOU आई कार्ड नहीं था या आपका खो गया था। नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं।
तीसरे नोटिफिकेशन के बारे में बात करें तो यूजीसी की तरफ से ऑनलाइन एप्लीकेशन मंगाई गई है स्कॉलरशिप के लिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं चार स्कॉलरशिप हैं twenty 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 one academic year के लिए। Indira Gandhi post graduate scholarship और सिंगल गर्ल चाइल्ड, यानी कि अगर कोई ऐसी है, ऐसी लड़की है जो कि अपने माता पिता की अकेली लड़की है और तो वो इसके लिए एलिजिबल है। उसके बाद post graduate scholarship और यूनिवर्सिटी रैंक होल्डर, अगर यूनिवर्सिटी रैंक होल्डर है आप हैं तो तब स्कॉलरशिप आपको मिल सकती है। उसके बाद Ishan Uday special scheme for north eastern region, जो नॉर्थ ईस्ट के हैं उनके लिए, और PG scholarship for professional courses for SC ST student और एससी एसटी स्टूडेंट के लिए स्कॉलरशिप। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको H T T P S slash scholarships dot G O V dot in पर जाकर अपना फॉर्म को भरना होगा और सभी गाइडलाइन को फॉलो करना होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको 30 अक्टूबर 2020 से पहले जमा करनी होगी और 15 नवंबर से पहले अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करना होगा। तो जो भी एलिजिबल है तो इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस पीडीएफ का। नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। नोटिफिकेशन के बारे में बात करें तो री रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट फिर एक्सटेंड कर दी गई है और अब 30 सितंबर 2020 तक आप अपना री रजिस्ट्रेशन करवा पाएंगे। जो भी जुलाई 2020 सेशन के स्टूडेंट हैं जो री रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल हैं वो अब 30 सितंबर तक अपना री रजिस्ट्रेशन करवा पाएंगे। अगर आपने अभी तक नहीं किया था तो री रजिस्ट्रेशन अपना जरूर करवाएं। साथ में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं IGNOU में, ओडीएल में या फिर किसी भी तरीके के ऑनलाइन प्रोग्राम में IGNOU के अंदर, तो उसके लिए भी लास्ट डेट 30 सितंबर 2020 हो चुकी है, यानी कि 15 दिन का एक्सटेंशन उसको भी मिला है। तो इसलिए आप अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं या री रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं, 30 सितंबर लास्ट डेट है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें। इस वीडियो में इतना ही।